वेल्कम बैक आफ्टर दे ब्रेक मैं हूँ शिल्पा और हमारे साथ हैं विश्व प्रसिद आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर प्रताप चौहान जो की दे रहे हैं आपकी समस्याओं का आयुर्वेदिक उपचार तो जल्दी से हमें कॉल कीजिए on 0129-4088-152 डॉक्टर सहाब चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आप जो पश्चात कर्म हैं उनके बारे में बतानी जा रहें थे तो जब सफाई हो चुकी है जब हमारे टॉक्सिंस सारे बॉड़ी से बाहर निकल गएं तो उस समय जो क्या करना है ताकि आदमी नॉर्मल अपनी लाइफ में वापस आए जैसे के गाड़ी की जब सर्विसिंग हो जाती है तेल पानी बदल दिया इंजिन दुबारा से जो ओवर हॉलिंग हो चुका है कही बारी देखा होगा कि गराज वाले आपको बोलते हैं कि कुछ दिन के लिए गाड़ क्योंति हम स्वाइब दोड़ी आपकर अमागा दॉफक़ व्रेहिदा जैसे एके जूब को हम इने बादमीन हो जाइब ऑर होगए अगले 17ले 주고와 matter उसमें हुसमें मुख्य रूपर से शुरू में जैसे चावल पानी पिलाते हैं या मुंङ की डाल का पानी है फिर 20 जो है किडिी पिलाते हैं चावल मांड पिलाते हैं इस प्रकार से इसको पूरा करके ताके वो उसकी अगनी दुबारा से प्रदीप्त हो जाए उसकी शक्ती थोड़ी वापस हो जाए और ये सब चीज जब वापस आएगी तब उसको कहेंगे तीन, चार, पांच दिन के बाद कम से कम अगर पूरा पंच करम किया है तो 14 दिन का होता है 14 दिन के पश्चाद फिर वो अपना नॉर्मल दाल, रोटी, चावल, सबजी पर धिरे-धिरे ऐसे आता इसको बोलते हैं पश्चाद करम जी जी बहुत अच्छी तरह से आपने समझाया और इसी के साथ हमारे अगले कॉलर लाइन पर हैं तो देखते हैं उनकी क्या समस्या है हलो नमस्कार जी वेलकम टो इटरनल हिल्थ, आपका शुब नाम मेरा मेरा मैडम रमनीत है कहां से बोल रहे हैं आपकी पीजе क्या समस्या है आपकी कितना पुराना है एक साल पुराना ही है तो इसमें कोई आप संकोच ना करें किसी प्रकार का सीधा इसी नंबर पर किसी और समय दिन में बात करिए और एक डॉक्टर से पूरा अपना हिस्ट्री लिखवाईए और दवाई मंगाई है यह मैं इसलिए बता रहा हूं आपको क्योंकि हमारे पास डायबिटीज के बहुत अच्छे रिजल्ट आ रहे हैं मैं कहता हूं कि इतने चमतकारिक रिजल्ट आ रहे हैं कि हमें भी के वर यह बड़ी खुशी भी होती है और बड़ा आश्चरी भी हो ज खाएंगे तो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे लेकिन क्योंकि हम अपने शो में नुस्खे भी बताते हैं तो एक नुस्खा आपको भी बताते हैं कि मेथी जो होती है एक चमच मेथी आप रात को भिगो दीजिए पानी में और सुबह उसको जो है खाली पेट आपको चबा कर दीजिए और इन दे मीन टाइम आप हमारे इसी नंबर पर फॉन करके डॉक्टर से बात करिए अपनी प्रॉब्लम को समझाए और दवाई मंगाईए मुझे उम्मीद है कि पहले दो तीन महीने में आपकी अलोपेथिक दवाई हम जो धिर धिरे बंद कराने की कोशिश कर महीने में अर्वेदिक दवाई भी आपकी बंद कर देंगे और आप स्वस्थ हो जाएंगे बिल्कुल यह मैं क्रान चाहिए कुछ भी हो वह हमें पूरा हिस्ट्री जबाब देंगे ना अगर आप पर्सनली भी आना चाहते हैं तो पर्सनली भी हमारे क्लिनिक्स आप तो हैं वर संब्सक्राइब अगर मेरे इस नहीं हो पाती है आपकी तो जो भी हमारे डॉक्टर क्लिनिक में वह त्वह क्वालिफाइब डॉक्टर ने आप कम से कम हीलाज तो शुरूक करें देर क्यों करते розहर कुण और कभी मैं क्लिनिक में होता हूँ तो मेरे से भी आपकी मुलाकात हो जाएगी इस टाइम को ऐसी बात नहीं ठीक है जी जी हम उमीद करते हैं कि आप प्लीज क्लिनिक पर आये और ट्रीटमेंट जल से जल शुरू कीजिए ताकि यह जो प्रॉब्लम है यह आपकी जड़ से निकल जाए ठीक है जी हमारे कारिक्रम में फोन करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद गुडबाई तो डॉक्टर सहाब हम चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और आपसे पूछना चाहूंगी कि पंच कर्म और आरोग या शक्ति के बीच में क्या संबंद है अरोग शकती हमारी जैसा कि हमने बार बार इसी सीरीज में आपापरें सब्सक्राइब पंच करम करते हैं तो पंच करम करने से केवल शरीर की शदी नी होती हम ने यह сосक हैए लोगों का बहुतशी इस्दी नहीं है भार लोग होते हैं कि बिलकुल depression में है, नग उनका विलकुल block हो चूका है, suicide करने की काई बार ट्राई कर चुके है, ऐसे लोग भी जब हमारे पास आते हैं, और पंज करम कराते हैं, mental cases जो, mental case को बोलते है, मानसिक विकार, तो उनके उस लेवल पर भी जाके जो है पंचकरम का effect पड़ता है क्रिया है सारी physical हैं लेकिन ये जो शरीर है हमारा ये केवल शरीर अकेला नहीं है शरीर के साथ ही मन जुड़ा है और शरीर के अंदर ही इंद्रिया है हमारी और इसी के अंदर आत्मा रहती है तो अगर हम एक चीज पर कोई काम कर रहे हैं, तो वो ऐसा नहीं कि दूसरे पर असर नहीं डालता है, सबका ही शोधन होता है, मैंने तो यहां तक भी देखा है, क्योंकि मैं खुद भी इस प्रक्रिया को कही बारी करता हूं, कि इसके करने के पस्चात आपका जो चित्त जो है पर आपके अंदर इतनी पावर आजाती है, कि बोड़ी आपकी किसी भी प्रकार के रोगों को दूर करने की उसमें ख्षमता आजाती है, जी जी, बहुत बढ़िया तरीके से आपने समझाया, इसी की साथ हमारे एपिसोर का वक्त समाप्त हो चला है, तो आपसे रिक्वेस् तो साल में एक बार जरूर अपनी इस गाड़ी को दुलवाना चाहिए, क्योंकि इसमें हम दिनबर गंदगी डालते रहते हैं और इसको कभी साफ करते नहीं अंदर से, गाड़ी तो फिर भी बहार से रोज धोते हैं सफाई करते हैं लेकिन इसको कभी नहीं धोते कभी साफ आपका बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक्यू जी एपिसोड समाप्त होने के बाद भी आप लोग हमें कॉंटक्त कर सकते हैं नोट कर लीजे हमारा पता दोस्तों, गीता में लिखा है कर्म करो, फल की अपेक्षा मत करो और हम आपसे कहेंगे पंच कर्म करो और अपनी आरोग य शक्ती को बढ़ाओ क्योंकि हर व्यक्ति के जिंदगी का यही उद्देश्य होना चाहिए Ultimate Health of Mind, Body and Soul तो कर लीजे ये इरादा, कर लीजे अपने आपसे ये वादा किसी भी चीज़ से ज्यादा आप रखेंगे खयाल अपनी सेहत का इसी संदेश के साथ मैं शल्पा आपसे लेना चाहूंगी विदा हमारी कामना आपका आनन मैं जीवन गुडबाई, नमसकार झाल